नमस्कार नमस्कार नमस्कार, आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत है हमारे इस खास प्रोग्राम में, जिसमें मैं बातें करता हूँ पुरानी और नई बॉलीवुड की, हॉलीवुड की, टॉलीवुड की फिल्मों से जुड़े हुए कुछ खास फैक्ट्स और उनके रिव्यूज के बारे में। इसी श्रृंखला में आज मैं बात करता चलता हूँ 2015 में रिलीज हुई फिल्म जिसका नाम है Srimanthudu The Real Tevar. जी हाँ, ये एक तेलुगु फिल्म है। तो चलिए जानते हैं इस फिल्म से जुड़े हुए कुछ खास फैक्ट्स और उसके रिव्यूज के बारे में। यदि आप हमारे साथ इस चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं तो कृपया करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर करते रहिए। और अगर आप इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के आखिरी तक जुड़े रहिए। मैं आपको बताऊंगा कि आप इस फिल्म को अभी कहाँ देख सकते हैं। Srimanthudu 2015 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन ड्रामा फिल्म है जिसे कोरातला शिवा द्वारा लिखित और निर्देशित किया गया है। इस फिल्म को थ्री मिश्रित मूवी मेकर्स और जी Mahesh Babu एंटरटेनमेंट प्रोड्यूस कर रहे हैं। फिल्म में Mahesh Babu, Shruti Haasan, Jagapathi Babu और Rajendra Prasad मुख्य भूमिका में हैं। संपत राज, मुकेश ऋषि, सुकन्या और हरीश ऊंचामन सहायक भूमिकाओं में नजर आते हैं। इसे वैश्विक स्तर पर इरोस इंटरनेशनल द्वारा वितरित किया गया था। फिल्म की कहानी हर्षवर्धन नाम के एक युवती की है जो अपने पिता रविकांत से एक व्यापारिक साम्राज्य का उत्तराधिकारी है। देवराकोटा नाम के एक दूर दराज के गांव में अपने और अपने पिता की पैतृक जड़ों के बारे में जानने के लिए अपने दोस्त चारू सेला यानी हासन से आग्रह किया। हर्ष गांव को गोद लेते हैं और स्थानीय लोगों के जीवन स्तर को और गांव के बुनियादी ढांचे को बेहतर बनाने के कुछ समय बिताते हैं। उनके प्रयासों से स्थानीय अपराध बॉस शशि यानी संपत राज द्वारा निभाई गई और उनके भाई वेंकट रत्नम एक राजनेता मुकेश ऋषि द्वारा निभाई गई को गुस्सा आता है। Srimanthudu का निर्माण शुरू में यूटीवी मोशन पिक्चर्स द्वारा किया जा रहा था, लेकिन कंपनी ने शिव के साथ मतभेदों को हवाला देते हुए इसे वापस ले लिया। फिल्म का निर्देशन करने के साथ साथ शिवा ने पटकथा की भी लिखी है। श्रीदेवी यानी कि देवी श्री प्रसाद ने अंक की रचना की और आर माधी सिनेमेटोग्राफर थे और कोटागिरी वेंकटेश्वर राव ने फिल्म का संपादन किया। हैदराबाद के राम नायडू स्टूडियो में 11 अगस्त 2014 को फिल्म का प्रोडक्शन शुरू हुआ और प्रिंसिपल फोटोग्राफी 7 नवंबर 2014 को पुणे में शुरू हुई और जून 2015 के मध्य तक चली। हालांकि फिल्म की अधिकांश शूटिंग हैदराबाद और उसके आसपास के इलाके में की गई थी, लेकिन कुछ हिस्सों को तमिलनाडु और मलेशिया में फिल्माया गया था। Srimanthudu और उसके तमिल डब संस्करण जिसका नाम सेलवधन है और 7 अगस्त 2015 को लगभग ढाई हजार स्क्रीन के साथ दुनिया भर में रिलीज किया गया था, जारी किया गया था। ये सकारात्मक महत्वपूर्ण स्वागत के लिए खोला गया और एक व्यापारिक सफलता भी रही जिसने 40 से 70 करोड़ के बजट में बनी और वैश्विक स्तर पर इसने 140 करोड़ का मुनाफा भी कमाया और इससे अधिक कमाई करी है। अब तक की तीसरी सबसे ज्यादा अधिक कमाई करने वाली तेलुगु फिल्म बन गई। फिल्म की रिलीज के बाद कई अभिनेताओं, नौकरशाहों और राजनेताओं ने पिछड़े गांवों को विकसित करने की योजना की घोषणा की और आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के गांवों गोद लेने के लिए प्रोत्साहित किया। फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फीचर फिल्म सहित तीन नंदी पुरस्कार और Mahesh Babu के लिए सर्वश्रेष्ठ तेलुगु अभिनेता सहित तीन फिल्मफेयर पुरस्कार दक्षिण में जीते। इस फिल्म को डायरेक्ट किया गया था कोराताला शिवा और लिखा गया था कोराताला शिवा। प्रोड्यूस किया गया था Y Naveen के द्वारा और Y Ravi Shankar, C V Mohan के द्वारा। Starring में आए थे Mahesh Babu, Shruti Haasan, Jagapathi Babu, Rajendra Prasad. Cinematography की गई थी R. Madhi, एडिट किया गया था इसको कोटागिरी वेंकटेश्वर राव के द्वारा। म्यूजिक किया गया था देवी प्रसाद श्री के द्वारा और प्रोडक्शन कंपनी रही G Mahesh Babu entertainment and Mythri movie makers. Distribute किया गया था इसको इरोस इंटरनेशनल। रिलीज किया गया था 7 अगस्त 2015 को। रनिंग टाइम रहा इसका एक सौ अट्ठावन मिनट पूरे भारतवर्ष में। तेलुगु भाषा में इसको बजट था 40 से 70 करोड़ रुपए और उसने बॉक्स ऑफिस पर 140 से 200 करोड़ रुपए के आसपास कमा लिए थे। जी हाँ, इसके स्टार कास्ट रहे थे Mahesh Babu एक हर्षवर्धन के नाम पर, Shruti Haasan, Charusheela and Jagapathi Babu, Ravikant, Rajesh Rajendra Prasad as Narayana Rao, Mukesh Rishi as Venkata Ratnam के किरदार में नजर आए थे। Srimanthudu तेलुगु भाषा में बनी एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी जो 7 अगस्त 2015 में रिलीज हुई थी। फिल्म में Mahesh Babu, Shruti Haasan, जगपति बाबू, मुकेश ऋषि और Rajendra Prasad जैसे कई बड़े सितारे नजर आए थे। फिल्म का डायरेक्शन साउथ के जाने माने Director कोरातला शिवा ने किया था। साथ ही फिल्म की कहानी भी उन्होंने ही लिखी थी। इसके अलावा फिल्म को Mahesh Babu ने खुद ही प्रोड्यूस किया था। इस फिल्म का म्यूजिक देवी श्री प्रसाद ने कॉम्पोज किया था। फिल्म की फिल्म में छह गाने थे और सभी गाने उस साल काफी पसंद किए गए थे। ये फिल्म दर्शकों को बेहद पसंद आई थी और फिल्म को क्रिटिक्स की तरफ से काफी अच्छे रिव्यू मिले थे, जिसका सीधा असर फिल्म की कमाई पर देखने को भी मिला। तेलुगु फिल्म के साथ साथ इस फिल्म को तमिल में भी एक साथ साथ रिलीज किया गया था। तमिल भाषा में इस फिल्म को सेलवंधनम नाम से रिलीज किया गया था और वहां भी इस फिल्म को खूब पसंद किया गया था। यही वजह थी कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई और इस फिल्म ने उस समय की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली सुपरस्टार पवन कल्याण की तेलुगु फिल्म डेरिंग बाज और अल्लू अर्जुन की फिल्म सन ऑफ सत्यमूर्ति का भी रिकॉर्ड तोड़ डाला। लेकिन यह फिल्म प्रभास की बाहुबली द बिगिनिंग का रिकॉर्ड नहीं तोड़ पाई। इसके बावजूद यह उस समय की तेलुगु भाषा की दूसरी नंबर की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई थी। फिल्म के बजट और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के आंकड़े पर अगर नजर डालें तो चलिए बात करते हैं।
Srimanthudu का जो रियल तेवर मूवी बजट है वो है 50 करोड़ और Srimanthudu ने the real Tevar box box office का जो India में कलेक्शन किया वो 109 करोड़ रुपए पूरे वर्ल्ड वाइड किया। इसने 200 करोड़ रुपए का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया, बेहद ही शानदार कलेक्शन रहा। इसके अलावा एस एस राजामौली की फिल्म बाहुबली द बिगिनिंग के बाद Mahesh Babu की फिल्म Srimanthudu तेलुगु भाषा में बनी एक ऐसी फिल्म थी जिसने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 200 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार किया था। Mahesh Babu की फिल्म Srimanthudu बॉक्स ऑफिस पर तो ब्लॉकबस्टर रही ही, साथ में कई अवार्ड जीतने में भी कामयाब रही। इस फिल्म को उस साल का सबसे अलग कैटेगरी का कुल मिलाकर 24 नॉमिनेशन मिले थे, जिसमें फिल्म ने 14 अवार्ड अपने नाम किए थे। इस फिल्म की टीवी पर ब्रॉडकास्ट के लिए राइट्स भी जी तेलुगु ने खरीदे थे और इस फिल्म का प्रीमियर 8 नवंबर 2015 को किया गया था। टीवी पर भी इस फिल्म ने कई रिकॉर्ड कायम किए। बता दें, रामचरण की फिल्म मगधीरा और प्रभास की फिल्म बाहुबली द बिगिनिंग के बाद Mahesh Babu की फिल्म Srimanthudu सबसे ज्यादा कमाई करने में, टीआरपी लाने में नंबर 1 फिल्म रही। इसके अलावा इस फिल्म को हिंदी भाषा The Real Tevar नाम से भी डब किया गया था और जिसे दर्शकों ने खूब पसंद किया था। जिन लोगों ने ये फिल्म देखी है उन्हें पता होगा कि फिल्म में Mahesh Babu अपने पैतृक गांव को अडॉप्ट कर लेते हैं। इस फिल्म में Mahesh Babu को इतना प्रभावित किया कि उन्होंने सच में तेलंगाना का एक गांव सुदपुरम अडॉप्ट कर लिया था। उनका खर्च आज भी Mahesh Babu ही उठाते हैं। इतना ही नहीं, Mahesh Babu इस फिल्म के बाद और उनके गांव को अडॉप्ट करने के बाद साउथ में कई एक्टर्स और नेताओं ने बैकवर्ड इलाकों को डेवलप करने का फैसला किया था। फिल्म में Mahesh Babu की परफॉर्मेंस से खुश होकर फिल्म के Director Koratala Siva ने Mahesh Babu के एक ओडी कार गिफ्ट कर दी थी, जिसकी कीमत करीब 50 लाख रुपए थी। इस फिल्म में Mahesh Babu ने कनोडाले सनलेपले कार्बन 3 साइकिल का इस्तेमाल किया था, जिसकी कीमत मार्केट में करीब 3.5 लाख रुपए है। फिल्म के सिनेमेटोग्राफर मैथी मैधी ने इस फिल्म की शूटिंग के लिए फ्रांस, स्पेन, सिंगापुर और कई बड़े देशों की जगहों पर रिजेक्ट कर दिया था। आखिर में उन्होंने मलेशिया का एक महल चुना, जिसके बारे में बताया जाता है कि वहां जिन फिल्मों की भी शूटिंग हुई है वो सभी फ्लॉप हुई है। बता दें, बॉलीवुड फिल्म रॉय भी यहाँ फिल्म शूट की गई थी, जो बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह फ्लॉप हुई थी। इसी के चलते काफी लोगों ने यहाँ शूटिंग करने के लिए मना कर दिया था। लेकिन जब यह फिल्म बात Mahesh Babu को पता चली तो उन्होंने कहा कि वो ऐसी अंधविश्वासी बातों पर बातें नहीं करते और ना ही बात मानते। आखिरकार फिल्म की शूट वहीं हुई और ब्लॉकबस्टर भी हुई। जिस समय Srimanthudu फिल्म का टीजर रिलीज हुआ था उस समय इस फिल्म को आलोचनाओं का सामना करना पड़ा था, क्योंकि टीजर में दिखाया गया था कि Mahesh Babu एक कांच की दीवार के सामने खड़े हैं और कैमरा उनकी पीठ पर फोकस कर रहा है। ठीक ऐसा ही सीन आमिर खान की फिल्म धूम 3 और Hollywood film the dark knight के टीजर में भी दिखाया गया था। इसलिए लोगों का मानना था कि फिल्म Mahesh Babu ने यह सीन कॉपी किया है।
आपको बता दें, Mahesh Babu की फिल्म Srimanthudu सबसे पहले 17 जुलाई 2015 में रिलीज होने वाली थी और उसको फिर फिल्म की ठीक एक सप्ताह पहले बाहुबली द बिगनिंग की भी रिलीज डेट फिक्स हुई थी। लेकिन इसी दौरान बाहुबली फिल्म के प्रोड्यूसर ने Mahesh Babu से रिक्वेस्ट की कि वह अपनी फिल्म की रिलीज डेट बदल दें। इस पर Mahesh Babu ने अपनी फिल्म की रिलीज डेट आगे बढ़ाकर 7 अगस्त 2015 कर दी। तो इस प्रकार से यह फिल्म भी कई अपने रिकॉर्ड बना चुकी है और कई अच्छी जगह पर जा चुकी है। कई लोग इसको देख चुके हैं, काफी लोगों ने इस फिल्म को देखा भी होगा। अगर आपने इस फिल्म को नहीं देखा है, अगर आप देखना चाहते हैं तो ये फिल्म अभी अवेलेबल है जी फाइव पर। आप चाहे तो वहां से उस फिल्म को देख सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको बेहद पसंद आएगा। हमारा रिव्यू पसंद आया लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर करते रहिए। आने वाले समय में तमाम वीडियोस आती रहेंगी। तब तक के लिए जय हिंद।